गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का एग्जाम के बाद यूट्यूब चैनल पर। हमारा टॉपिक चल रहा था नवंबर महीने के करंट अफेयर के प्रश्न, जिसमें हम कुल मिलाकर 200 प्लस जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले थे नवंबर महीने से जुड़े। तो हमने जो है पार्ट वन और पार्ट टू कंप्लीट कर लिया था और अब तक हम 101 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख चुके हैं। तो हम पार्ट थ्री में शुरू करेंगे 101 से आगे। ठीक है दोस्तों, तो ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इन सभी क्वेश्चन को आपको दो बार पढ़ना है। तो जब आपको पीडीएफ मिल जाएगी उसके बाद इनको आपको कम से कम दो बार तो ज़रूर पढ़ लेना है, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 102 है, हाउ टू बी राइटर पुस्तक किनके द्वारा लिखी गई है, यानी कि लेखक कैसे बने, ये पुस्तक किनके द्वारा लिखी गई है? तो ये पुस्तक लिखी गई है रस्किन बॉन्ड के द्वारा। ठीक है दोस्तों, और हाल ही में इन्हें Tata life time achievement award से सम्मानित किया गया है। ये क्वेश्चन हमने कल के वीडियो में देखा था कि Tata life time achievement award से किन्हें सम्मानित किया गया है, तो रस्किन बॉन्ड को किया गया है, जो कि एक ब्रिटिश लेखक हैं और इन इन्हीं के द्वारा पुस्तक लिखी गई है how to be writer. Question number 103 है, हाल ही में किस राज्य की पहली महिला सांसद चंद्रवती देवी का निधन हुआ है? तो आपको याद रखना है, हरियाणा राज्य की पहली महिला सांसद रही चंद्रवती देवी का हाल ही में निधन हो गया है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है। साथ ही हरियाणा राज्य से जुड़े कुछ Important Facts आपको याद रखने थे, जैसे कि हरियाणा राज्य की राजधानी है चंडीगढ़, वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, राज्यपाल हैं सत्यदेव नारायण आर्य। ठीक है दोस्तों, साथ ही मैंने आपको एक और Important Facts बताया था कि हरियाणा राज्य जो है वो भारत का सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य है। साथ ही हरियाणा राज्य में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत सबसे पहले हुई थी। ठीक है दोस्तों, ये Important Facts है हरियाणा राज्य से जुड़े जो आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 104 है, हाल ही में आठवीं ब्रिक्स एसटीआई की मंत्री स्तरीय बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किन्होंने किया है? तो हाल ही में आठवीं ब्रिक्स एसटीआई की मंत्री स्तरीय बैठक हुई थी, जिसमें कि भारत का प्रतिनिधित्व किया था डॉक्टर हर्षवर्धन ने। डॉक्टर हर्षवर्धन वर्तमान में केंद्रीय मंत्री हैं और इन्हीं के द्वारा ब्रिक्स एसटीआई की मंत्री स्तरीय बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया गया है। अब आपको यहाँ पर कुछ Important Facts याद रखने हैं। सबसे पहला आता है ब्रिक्स क्या है, तो ब्रिक्स है पाँच देशों का समूह है। ब्राज़ील, बी से है ब्राज़ील, आर से है रूस, आई से है इंडिया यानी कि हमारा देश भारत, सी से है चीन और एस से है दक्षिण अफ्रीका। तो इन पांच देशों का समूह है, संगठन है जिसे कि ब्रिक्स कहा जाता है। इसकी स्थापना हुई थी सन 2006 में और जब इसकी स्थापना हुई तब इसमें चार देश थे, ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन। और अब साउथ अफ्रीका यानी कि दक्षिण अफ्रीका इसका सदस्य कब बना, तो 2010 में बना। वही अगर बात करें एस टी आई, यहाँ पे नाम आया है एस टी आई, तो एस टी आई की फुल फॉर्म है साइंस टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन। तो आपको याद रखना है आठवीं ब्रिक्स एसटीआई की मंत्री स्तरीय बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया है डॉक्टर हर्षवर्धन ने।
क्वेश्चन नंबर 105 है, किस कंपनी द्वारा वन मोर थिंग कार्यक्रम शुरू किया गया है? तो आपको याद रखना है एप्पल कंपनी, अमेरिका की कंपनी है एप्पल, और इसी के द्वारा वन मोर थिंग कार्यक्रम शुरू किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 106 है, हाल ही में किसने एफ वन तुर्की ग्रांड प्रिक्स 2020 जीती है? तो ये जीती है लुइस हैमिल्टन ने। ठीक है दोस्तों, फॉर्मूला वन रेस जो रेस होती है ये लुइस हैमिल्टन ने जीती है, जिसका नाम है एफ वन तुर्की ग्रांड प्रिक्स 2020। क्वेश्चन नंबर 107 है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ग्रामीण सड़क विक्रेता योजना शुरू की है? तो ग्रामीण सड़क विक्रेता योजना यानी कि वे लोग जो ग्रामीण सड़कों के जो बगल में जो विक्रेता यानी कि जो छोटी-छोटी दुकानें लगाते हैं उनके लिए ये योजना शुरू की गई है, उनके, उनके उत्थान के लिए तो ये योजना शुरू की है मध्य प्रदेश के जो वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, इनके द्वारा की गई है। तो आपको याद रखना है ये किस राज्य में शुरू हुई है, तो मध्य प्रदेश राज्य में शुरू हुई है। मध्य प्रदेश की बात करें तो इसकी राजधानी है भोपाल। वर्तमान में जो इसके मुख्यमंत्री है शिवराज सिंह चौहान, जिनके द्वारा ग्रामीण सड़क विक्रेता योजना शुरू की गई है। इसकी जो वर्तमान में राज्यपाल है वे हैं आनंदीबेन पटेल। साथ ही आपको याद रखना है मध्य प्रदेश सबसे अधिक वन क्षेत्र वाला राज्य है, सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान वाला राज्य है और भारत का सबसे अधिक बाघों वाला राज्य भी मध्य प्रदेश है। बाघ यानी कि टाइगर, टाइगर जो सबसे ज़्यादा है वो मध्य प्रदेश राज्य में है। क्वेश्चन नंबर 108 है, किस राज्य ने देश की सर्वश्रेष्ठ लिंगानुपात दर्ज किया है? यानी कि इस वर्ष का सबसे अधिक लिंगानुपात किस राज्य ने दर्ज किया है? तो अरुणाचल प्रदेश ने किया है, जहां पर कि 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या एक हज़ार पिचासी दर्ज की गई है। ठीक है दोस्तों, और इसी के साथ यह देश का सर्वश्रेष्ठ लिंगानुपात वाला राज्य बना है। वही अगर बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक लिंगानुपात किस राज्य में था, तो वो है एक हज़ार चौरासी, और किस में है तो केरल में है। ठीक है दोस्तों, ये Important Facts आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। वर्तमान में इसके मुख्यमंत्री है पेमा खांडू और राज्यपाल है ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा। साथ ही आप याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश जो है ये भारत का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है। यहाँ पर प्रति वर्ग किलोमीटर में 17 लोग निवास करते हैं। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 109 है, किस राज्य ने स्टार्टअप हब स्थापित करने की घोषणा की है? तो आप याद रखिएगा ओडिशा राज्य ने हाल ही में स्टार्टअप हब यानी कि जो व्यक्ति अपना नया रोजगार शुरू करना चाहते हैं, नया स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं, उनके लिए है स्टार्टअप हब। और इसकी स्थापित करने की घोषणा किसने की है? तो ओडिशा राज्य ने की है। और ओडिशा राज्य से जुड़े Important Facts मैंने आपको बहुत बार बताए हैं। ओडिशा की राजधानी है भुवनेश्वर, वर्तमान में इसके मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और राज्यपाल है गणेशी लाल। और ओडिशा राज्य जिसे प्राचीन समय में कलिंग कहा जाता था, कलिंग का युद्ध कब हुआ था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व हुआ था। किसके मध्य हुआ था? तो जो मौर्य वंश का शासक था अशोक, और उस समय कलिंग के राजा थे नंदराज, इन दोनों के मध्य हुआ था और इस युद्ध के पश्चात अशोक ने धम्म नीति को अपनाया था। ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट हमने पढ़े थे। साथ ही आपको याद रखना था कि ओडिशा में है कौन सा बांध है, तो हीराकुंड बांध है। किस नदी पर है, तो महानदी पर है। साथ ही मैंने आपको बताया था कि ओडिशा राज्य में है कोणार्क का सूर्य मंदिर, जो कब बना था, जो बना था 1250 ईस्वी में। किसने बनाया था, तो उस समय वहाँ का राजा था नरसिंह देव वर्मन, जिसके द्वारा बनाया गया था। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है ओडिशा राज्य से जुड़े, जो एग्जाम में आते रहते हैं और आपको याद रखने हैं। एक सौ दस नंबर का क्वेश्चन नहीं है तो 111 नंबर का क्वेश्चन, ठीक है दोस्तों, किस देश के नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक मासाओशी कोशिया का निधन हुआ है? तो आपको याद रखना है, आपको नाम से ही पता चल रहा है मासाओशी कोशिया, ये जापान के वैज्ञानिक थे जिन्हें कि 2002 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला था। सन 2002 में मासाओशी कोशिया को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला था और हाल ही में इनका निधन हुआ है। ये जापान देश से थे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आने वाले एग्जाम के लिए, आपको याद रखना है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि 2002 में भौतिकी के नोबेल पुरस्कार विजेता मासाओशी कोशिया का निधन हुआ, ये किस देश से है, तो ये जापान से है। क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि हाल ही में मासाओशी कोशिया का निधन हुआ है, इन्हें किस वर्ष भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला, तो सन 2002 में मिला था। क्वेश्चन नंबर 112 है, किस राज्य ने जंगली हाथियों को बचाने के लिए एंटी इलेक्ट्रोक्यूशल सेल का गठन किया है? यानी कि इसमें एक टीम का गठन किया गया जिसमें कि पुलिस भी होंगे और साथ ही जो वन क्षेत्र के जो अधिकारी हैं वो भी होंगे। तो ये है जो जंगली हाथियों को बचाने के लिए किया गया है और ये किया है पश्चिम बंगाल ने। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा जंगली हाथियों को बचाने के लिए एक टीम का गठन किया गया जिसका नाम है एंटी इलेक्ट्रोक्यूशल सेल। और पश्चिम बंगाल राज्य से जुड़े चार इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने आपको बताया था। इसकी राजधानी है कोलकाता, वर्तमान में इसकी मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी और इसके वर्तमान में जो राज्यपाल है उनका नाम है जगदीप धनखड़। साथ ही जो है सुंदरवन नेशनल पार्क कहाँ पर है, तो सुंदरवन नेशनल पार्क है पश्चिम बंगाल में। ये इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 113 है, चुनाव आयोग द्वारा किस अभिनेता को पंजाब स्टेट आइकॉन नियुक्त किया गया है? तो आप याद रखिएगा जो अभिनेता है सोनू सूद, इनको चुनाव आयोग के द्वारा पंजाब स्टेट आइकॉन नियुक्त किया गया है। यानी कि जो पंजाब में चुनाव होंगे तो इसके स्टेट आइकॉन रहेंगे, मतलब कि एक तरीके से इसका चेहरा, पंजाब में चुनाव का चेहरा कौन होंगे, तो सोनू सूद होंगे जो कि अभिनेता हैं। क्वेश्चन नंबर 114 है, हाल ही में किन्होंने मास्टर गोल्फ टूर्नामेंट 2020 का खिताब जीता है? तो आपको याद रखना है डस्टिन जॉनसन। डस्टिन जॉनसन ने 2020 का मास्टर गोल्फ टूर्नामेंट 2020 का खिताब जीता है। ये क्वेश्चन आने वाले एग्जाम के लिए, ठीक है दोस्तों, कोई सा भी एग्जाम हो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। मास्टर गोल्फ टूर्नामेंट 2020 का खिताब जीता है डस्टिन जॉनसन ने। क्वेश्चन नंबर 115 है, स्पेस एक्स, स्पेस एक्स कंपनी है टेस्ला की, ने कितने अंतरिक्ष यात्रियों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भेजा है? तो हाल में स्पेस एक्स के द्वारा चार व्यक्तियों को, चार अंतरिक्ष यात्रियों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भेजा गया है।
क्वेश्चन नंबर 116 है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गो कैबिनेट की स्थापना की है? तो हाल ही में गो कैबिनेट यानी कि जो पशुधन है, यानी कि जिन्हें गाय भैंस ये सब होते हैं, इनके लिए की गई है गो कैबिनेट की स्थापना। और ये किस राज्य के मुख्यमंत्री ने की है? तो शिवराज सिंह चौहान ने की है, जो कि मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 117 है, किस राज्य के सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री भंवरलाल मेघवाल का निधन हुआ है? तो आपको याद रखना है, राजस्थान राज्य के सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री थे भंवरलाल मेघवाल और हाल ही में इनका निधन हुआ है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 118 है, हाल ही में जापान ने किस देश के साथ लैंडमार्क सुरक्षा समझौता हुआ है? तो हाल ही में जापान ने ऑस्ट्रेलिया के साथ लैंडमार्क सुरक्षा समझौता किया है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है कि हाल ही में जापान और ऑस्ट्रेलिया के मध्य हुआ है लैंडमार्क सुरक्षा समझौता। क्वेश्चन नंबर 119 है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हनुमान जी की सबसे ऊंची प्रतिमा कहाँ स्थापित की जाएगी? तो हनुमान जी की सबसे ऊंची प्रतिमा, इसकी जो ऊंचाई है लगभग 215 मीटर है। ठीक है दोस्तों, और यह स्थापित की जा रही है कर्नाटक के हम्पी में। ठीक है दोस्तों, अगर क्वेश्चन आ जाए कि हनुमान जी की सबसे ऊंची प्रतिमा किस राज्य में जो है स्थापित की जाएगी, तो कर्नाटक में की जाएगी और कर्नाटक के भी हम्पी शहर में की जाएगी और इसकी ऊंचाई जो है लगभग 215 मीटर है। क्वेश्चन नंबर 120 है, श्री सागास्ती किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो श्री सागास्ती राष्ट्रपति बने हैं पेरू के। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेरू जो है ये दक्षिण अमेरिका, जो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है, इसमें छोटा सा देश है पेरू और इसी के नए राष्ट्रपति बने हैं श्री सागास्ती। तो जो है अभी तक हम पहले भी दो देशों के और आज एक और देश है जो है पेरू, इसके हम राष्ट्रपति पढ़ चुके हैं। आपको इन तीनों को जो है एक ही पेज पर नोट कर लेना है, आपके लिए उपयोगी रहेंगे। क्वेश्चन नंबर 121 है, हैदराबाद यूनिवर्सिटी में सुविधा केंद्र का उद्घाटन किनके द्वारा किया गया है? तो आपको याद रखना है, वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति हैं वेंकैया नायडू और इन्हीं के द्वारा हैदराबाद यूनिवर्सिटी में सुविधा केंद्र का उद्घाटन किया गया है। साथ ही आप याद रखिएगा, जो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं वे ही राज्यसभा के सभापति भी होते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे कि लोकसभा में सभापति होते हैं, वर्तमान में कौन है? तो ओम बिरला है भाजपा के, जो कि लोकसभा के अध्यक्ष है। उसी प्रकार राज्यसभा के अध्यक्ष कौन है? तो वह है वेंकैया नायडू, इन्हें सभापति कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 122 है, महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए लीलावती अवार्ड 2020 की शुरुआत किनके द्वारा की गई है? तो आपको याद रखना है, अभी जो है केंद्र में मंत्री है शिक्षा मंत्री। शिक्षा मंत्री कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक है और इन्हीं के द्वारा लीलावती अवार्ड 2020 की शुरुआत की गई है महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए। तो आप याद रखिएगा, भारत के वर्तमान में जो है शिक्षा मंत्री है रमेश पोखरियाल निशंक और इन्हीं के द्वारा महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए लीलावती अवार्ड 2020 की शुरुआत की गई है। क्वेश्चन नंबर 123 है, एशिया की पहली सौर ऊर्जा से संचालित कपड़ा मिल कहाँ शुरू की गई? इसके बारे में मैंने आपको बहुत बार बताया था। एशिया की जो पहली सौर ऊर्जा से संचालित कपड़ा मिल है वो महाराष्ट्र में की गई है और इसका नाम भी मैंने आपको बताया था। इसका नाम क्या है? इसका नाम है जय भवानी कपड़ा मिल। जय भवानी कपड़ा मिल। इसकी स्थापना क्यों की गई है? महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए, महिलाओं को रोजगार देने के लिए और उन्हें सशक्त बनाने के लिए एशिया की पहली सौर ऊर्जा से संचालित कपड़ा मिल की स्थापना महाराष्ट्र में की गई है, जिसका नाम है जय भवानी कपड़ा मिल।
क्वेश्चन नंबर 124 है, माइना सेंडू किस देश की राष्ट्रपति बनी है? अभी हमने पढ़ा श्री सागात्सी किस देश के राष्ट्रपति बने हैं, तो पेरू के बने हैं। उसी प्रकार माइना सेंडू किस देश की राष्ट्रपति बनी है, तो माइना सेंडू बनी है माल्डोवा की। आप याद रख सकते हैं माइना से माल्डोवा, ठीक है दोस्तों, माइना सेंडू माल्डोवा की राष्ट्रपति बनी है। माल्डोवा है कहाँ पर? तो यह है यूरोप महाद्वीप में। यूरोप महाद्वीप में जो है इंग्लैंड के निकट है और इसका नाम है माल्डोवा, एक छोटा सा देश है बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 125 है, हाल ही में किन्हें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो आपको याद रखना है भारतीय अभिनेत्री ऋचा चड्ढा और इन्हीं को भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 126 है, मेडिकल मोबाइल यूनिट जीवन धारा की शुरुआत कहाँ की गई है? तो जो मेडिकल मोबाइल यूनिट है यानी कि लोगों तक जाकर लोगों को प्राथमिक उपचार देने वाली एक यूनिट का जो है शुरुआत की गई है, जिसका नाम है मेडिकल मोबाइल यूनिट। मेडिकल यानी कि चिकित्सा में, मोबाइल यानी कि चलायमान, जो कि हमेशा लोगों तक पहुंचेगी। तो इसकी जो शुरुआत हुई है वो हिमाचल प्रदेश में हुई है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है, मेडिकल मोबाइल यूनिट जीवन धारा की शुरुआत हिमाचल राज्य में की गई है। क्वेश्चन नंबर 127 है, हाल ही में किस राज्य की पूर्व राज्यपाल मृदुला सिन्हा का निधन हुआ है? तो आप याद रखिएगा हाल ही में गोवा राज्य की पूर्व राज्यपाल रही है मृदुला सिन्हा और हाल ही में इनका निधन हो गया है। तो आप याद रखिएगा गोवा राज्य की ये पूर्व राज्यपाल थी। अगर बात करें गोवा राज्य के वर्तमान में राज्यपाल कौन है, वो तो, तो वो है भगत सिंह कोश्यारी, जो कि पंजाब जो महाराष्ट्र है उसके भी राज्यपाल है और महाराष्ट्र के बगल में है गोवा, तो वो अभी गोवा के भी राज्यपाल है। जैसे कि आनंदीबेन पटेल जो है ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की है, उसी प्रकार भगत सिंह कोश्यारी जो है ये महाराष्ट्र और गोवा दोनों के राज्यपाल हैं और हाल ही में गोवा राज्य की पूर्व राज्यपाल मृदुला सिन्हा का निधन हुआ है। क्वेश्चन नंबर 128 है, हाल ही में किनके द्वारा द लास्ट क्वीन नामक पुस्तक लिखी गई है? तो आप याद रखिएगा भारतीय लेखिका चित्रा बनर्जी ने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है the last queen. Question number एक सौ उनतीस है, भारत के परम सिद्ध कंप्यूटर को विश्व के 500 कंप्यूटर्स में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए, आपको याद रखना है कि भारत का सुपर कंप्यूटर क्या है, उसका नाम है परम कंप्यूटर। तो इसी का एक जो है वर्जन है परम सिद्ध कंप्यूटर, जिसको कि विश्व के 500 कंप्यूटर्स में तिरसठवां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है दोस्तों, तिरसठवां यानी कि जो 500 टॉप कंप्यूटर है विश्व के, इसमें हमारे देश का परम जो सिद्ध कंप्यूटर है इसको तिरसठवां स्थान प्राप्त हुआ है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 130 है, अ प्रोमिस्ड लैंड किस पूर्व राष्ट्रपति द्वारा लिखित पुस्तक है? तो आप याद रखिएगा ये जो पुस्तक है इसका नाम बहुत बार आया हुआ है, तो ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा, आपको याद रखना है। अ प्रोमिस्ड लैंड ये जो है अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति थे, कल मैंने आपको बताया पैंतालीसवें नंबर के राष्ट्रपति थे। ठीक है दोस्तों, पैंतालीसवें नहीं ये चौवालीसवें नंबर के थे। कल हमने पैंतालीसवें पढ़े थे वो थे डोनाल्ड ट्रंप, छियालीसवें बने हैं जो बाइडेन, पैंतालीसवें थे डोनाल्ड ट्रंप, चौवालीसवें थे अपने बराक ओबामा। ठीक है दोस्तों, अ प्रोमिस लैंड बराक ओबामा के द्वारा लिखित पुस्तक है, जिसमें कि जब ये वहाँ के राष्ट्रपति थे अमेरिका के, तब इन्होंने किस किस देश के साथ कौन से समझौते किए थे, ठीक है दोस्तों, उन सभी के बारे में इन्होंने लिखा है अ प्रोमिस्ड लैंड। ठीक है दोस्तों, पुस्तक है बराक ओबामा की, जो कि चौवालीसवें राष्ट्रपति थे अमेरिका के।
क्वेश्चन नंबर 131 है, हाल ही में किस बैंक ने कार्डलेस ईएमआई सुविधा शुरू की है? तो आप याद रखिएगा आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा कार्डलेस ईएमआई सुविधा शुरू की गई है। साथ ही अगर बात करें आईसीआईसीआई बैंक की, तो यहाँ पे अपन कंपेयर कर सकते हैं आईसीआईसीआई बैंक को एचडीएफसी बैंक के साथ, क्योंकि दोनों में ज़्यादा समानता है। स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में, इसकी स्थापना भी उन्नीस सौ चौरानवे में। इसका मुख्यालय मुंबई में है, इसका मुख्यालय भी मुंबई में है। ठीक है दोस्तों, इसके सीईओ संदीप बख्शी है, लेकिन इसके सीईओ कौन है? वो है शशिधर जगदीशन। शशिधर जगदीशन। तो ये थोड़ा सा अंतर है सीईओ में, बाकी दोनों चीज़ें सेम है। इसकी स्थापना भी उन्नीस सौ चौरानवे में आईसीआई बैंक की, एचडीएफसी बैंक की भी उन्नीस सौ चौरानवे में। इसका मुख्यालय मुंबई में, इसका भी मुंबई में। सीईओ है संदीप बख्शी और इसके सीईओ है शशिधर जगदीशन। तो आप ऐसे आसानी से याद रख सकते हैं। अब आपको ये दोनों बैंक याद हो गए होंगे। क्वेश्चन नंबर 132 है, बेंगलुरु टेक समिट 2020 का उद्घाटन किनके द्वारा किया गया? तो कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु और बेंगलुरु टेक समिट 2020 का उद्घाटन किया नरेंद्र मोदी जी ने। क्वेश्चन नंबर 133 है, किस राज्य में बाल अधिकार सप्ताह मनाया गया है? तो हाल ही में राजस्थान राज्य में मनाया गया है बाल अधिकार सप्ताह। अगर बात करें राजस्थान राज्य से जुड़े Important Facts की, तो सबसे पहले आता है इसकी राजधानी है जयपुर, इसके वर्तमान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और इसके वर्तमान राज्यपाल है कलराज मिश्र। साथ ही आपको एक और Important Facts याद रखना था कि क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है। क्वेश्चन नंबर 134 है, किस राज्य में दाई दीदी मोबाइल क्लिनिक की शुरुआत हुई है? ये उसी प्रकार है, अभी हमने ऊपर पढ़ी थी एक मोबाइल क्लिनिक, ठीक है दोस्तों, मोबाइल क्लिनिक हमने पढ़ी थी जो कि हुई थी वहाँ पर हिमाचल प्रदेश में। अब आइए दाई दीदी मोबाइल क्लिनिक, ये भी मोबाइल क्लिनिक है जिसमें कि लोगों को प्राथमिक उपचार दिया जाएगा उन तक पहुंचकर। तो ये शुरुआत हुई है छत्तीसगढ़ राज्य में। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और ये दोनों आपको याद रखनी है। एक तो हिमाचल प्रदेश वाली और अब एक है दाई दीदी मोबाइल क्लिनिक छत्तीसगढ़ वाली। क्वेश्चन नंबर 135 है, हाल ही में कौन फाइनेंस पीयर के ब्रांड एम्बेसडर बने? फाइनेंस पीयर जो है ये एक एजुकेशनल है, एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है फाइनेंस पीयर, और इसके अभी ब्रांड एम्बेसडर बने हैं रोहित शर्मा। अब रोहित शर्मा से जुड़ा आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि रोहित शर्मा को अभी, जैसे कि आप जानते हैं उनतीस अगस्त को हम क्या मनाते हैं, उनतीस अगस्त को हम राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं। ठीक है दोस्तों, भारत का, भारत में खेल दिवस मनाया जाता है उनतीस अगस्त को। ठीक है, तो उनतीस अगस्त को ही एक जो है पुरस्कार दिया जाता है जिसका नाम है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इस बार जो क्रिकेटर को मिला है वो कौन क्रिकेटर है, तो वो है रोहित शर्मा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए, आपको याद रखना है कि रोहित शर्मा को 2020 का जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 136 है, फीफा ने किस देश में होने वाले अंडर 17 महिला विश्व कप को स्थगित किया है? तो आप याद रखिएगा कि फीफा के द्वारा भारत को जो है, भारत को अंडर 17 महिला विश्व कप कराने का जिम्मा दिया गया था, लेकिन अब कोरोना के कारण इसको स्थगित कर दिया गया था। तो आपको याद रखना है फीफा ने भारत में होने वाले अंडर 17 महिला विश्व कप को स्थगित किया है।
ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आने वाले एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा, तो आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 137 है, हाल ही में किस राज्य की सुर सरोवर झील को रामसर साइट का दर्जा दिया गया है? तो आप याद रखिएगा ये झील है उत्तर प्रदेश की। कल हमने एक और क्वेश्चन पढ़ा था इसी से जुड़ा हुआ, उसमें ये क्वेश्चन था कि हाल ही में किस राज्य की लोनार झील को रामसर साइट का दर्जा दिया गया है? तो लोनार झील कहाँ पर है? वो है महाराष्ट्र में। और सुर सरोवर झील कहाँ पर है? ये है उत्तर प्रदेश में। आपको ये दोनों याद रखनी है, ये दोनों पे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आ सकता है, तो आपको ये दोनों याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 138 है, वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान पर है, मतलब भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो आप याद रखिएगा वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक में भारत को 77वां स्थान प्राप्त हुआ है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा कि हाल ही में वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक की लिस्ट जारी की गई है जिसमें हमारा भारत देश कौन से स्थान पर है, तो 77वें स्थान पर है। साथ ही आप याद रखिएगा पहले स्थान पर कौन है, तो पहले स्थान पर उत्तर कोरिया। आपको ये दोनों याद रखने हैं। 77वें स्थान पर हमारा देश भारत और पहले स्थान पर है उत्तर कोरिया वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक में। क्वेश्चन नंबर 139 है, हाल ही में किनके द्वारा लोकतंत्र के स्वर और रिपब्लिकन एथिक वॉल्यूम 3 का विमोचन किया गया है? इसके बारे में मैंने आपको बहुत बार बताया था कि लोकतंत्र के स्वर और रिपब्लिकन एथिक ये किनके जो है किनके द्वारा लिखित है, तो ये इनके जो अपने वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है, तो वह रामनाथ कोविंद, इनके भाषणों पर आधारित है। ये मैंने आपको बहुत बार बताया है कि रामनाथ कोविंद जो भारत के वर्तमान में राष्ट्रपति हैं, कौन से राष्ट्रपति हैं, चौदहवें राष्ट्रपति हैं। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि रामनाथ कोविंद भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति हैं, तो चौदहवें राष्ट्रपति है। जो कब बने, जो बने 2017 में, किस तारीख को बने, 25 जुलाई को बने। ये सब आपको याद रखना है। 25 जुलाई 2017 को चौदहवें राष्ट्रपति बने रामनाथ कोविंद। और इन्हीं के भाषणों पर आधारित पुस्तक है लोकतंत्र के स्वर और रिपब्लिकन एथिक। इसका विमोचन किसने किया है, तो इसका विमोचन किया है राजनाथ सिंह ने, जो कि भारत के रक्षा मंत्री है। तो आपको ये सभी Important Facts याद रखने। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या याद रखना है, रामनाथ कोविंद कब राष्ट्रपति बने, तो 25 जुलाई सन 2017 को बने। कौन से नंबर के बने, तो चौदहवें नंबर के बने। और एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि भारत के दूसरे दलित राष्ट्रपति कौन है, तो आप याद रखिएगा भारत के दूसरे दलित राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद। पहले कौन से थे, तो पहले थे के आर नारायणन, जो पहले हमारे राष्ट्रपति बने थे के आर नारायणन, और अब जो है दूसरे राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद। ये सभी Important Facts है और आपको ये सभी याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 140 है, हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने किस राज्य में कनेक्टिविटी सुधार के लिए 120 मिलियन डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं? तो जो मिजोरम, आप जो मेघालय देश है, मेघालय राज्य है, माफ़ कीजिएगा, मेघालय राज्य जो है ये भारत के सबसे उत्तर पूर्व में स्थित है। ठीक है दोस्तों, वो जो सात सिस्टर है उनमें से एक है। तो वहाँ पर कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है, यानी कि एक दूसरे राज्यों से जुड़ाव अच्छा नहीं है। तो यहाँ पर कनेक्टिविटी सुधार के लिए वर्ल्ड बैंक ने 120 मिलियन डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं। तो किस राज्य के लिए किए हैं, तो मेघालय राज्य के लिए किए हैं। अब मेघालय जो है, आपको मेघालय राज्य से जुड़े कुछ Important Facts याद रखने। सबसे पहला है मेघालय की राजधानी है शिलोंग। ठीक है दोस्तों, मेघालय की राजधानी है शिलोंग, आप इसको याद रख सकते हैं। मेघ यानी कि बादल। बादल से क्या होती है? बारिश होती है, और बारिश में हम क्या पीते हैं? तो लौंग वाली चाय पीते हैं। इंपॉर्टेंट, आप याद रख सकते हैं। मेघालय की राजधानी है शिलोंग, मुख्यमंत्री है कोनराड संगमा, राज्यपाल है तथागत रॉय। आपको ये तीनों Important Facts याद रखने हैं मेघालय से जुड़े हुए। क्वेश्चन नंबर 141 से किस राज्य में पोषित परिवार सुपोषित राज्य योजना शुरू हुई है? तो आप याद रखिएगा पोषित परिवार सुपोषित राज्य योजना शुरू हुई है मध्य प्रदेश राज्य में। और मध्य प्रदेश राज्य से जुड़े आज हमने तीन क्वेश्चन पढ़े, आपको ये तीनों याद रखने हैं। ठीक है दोस्तों, पोषित परिवार सुपोषित राज्य ये योजना शुरू की गई है मध्य प्रदेश राज्य में। क्वेश्चन नंबर 142 है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और मैंने आपको बताया था केंद्र सरकार ने किस पक्षी को बचाने के लिए पंचवर्षीय योजना शुरू की है। तो हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा गिद्ध पक्षी को बचाने के लिए, आप जानते हैं कि गिद्ध पक्षी जो पर्यावरण में किस प्रकार अपना योगदान देते हैं, जैसे कि जब भी कोई मृत जो जानवर जो मर जाते हैं, ठीक है दोस्तों, तो उनके जो शरीर को उनको खा जाते हैं गिद्ध पक्षी, जिसके कारण ये वातावरण को शुद्ध बना के रखते हैं। अगर ये उनको नहीं खाएंगे तो वो वहीं पर सड़ते रहेंगे, जिससे कि वायु प्रदूषण तो होगा ही, मृदा प्रदूषण भी होगा। तो इन सभी जो पर्यावरण को सुरक्षित करने के लिए गिद्ध जो है एक उपयोगी पक्षी है और इसी को बचाने के लिए केंद्र सरकार ने पंचवर्षीय योजना शुरू की है। 143 है, तुंगभद्रा पुष्करम महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो आप याद रखिएगा ओडिशा राज्य में मनाया गया है तुंगभद्रा पुष्करम महोत्सव। और ओडिशा राज्य से जुड़े Important Facts मैंने आपको ऊपर बताए थे, वो सभी आपको याद रखने हैं। 144 है, किस राज्य ने 2025 तक बायो इकोनॉमी बनने का लक्ष्य रखा है? तो आप याद रखिएगा हाल ही में कर्नाटक राज्य ने रखा है बायो इकोनॉमी बनने का लक्ष्य 2025 तक। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 145 है, अजय कुमार किस देश में भारत के राजदूत नियुक्त हुए हैं? तो बरुंडी। बरुंडी एक छोटा सा देश है अफ्रीका के मध्य में, अफ्रीका महाद्वीप के मध्य क्षेत्र में एक छोटा सा देश है बरुंडी, और यहीं पर अजय कुमार जो है नए भारत के नए राजदूत नियुक्त हुए हैं। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। तो जितने भी राजदूत जो भी नियुक्त हुए हैं पिछले 4-5 महीनों में, उनकी आप एक अलग से लिस्ट बना लीजिएगा, ज़्यादा नाम नहीं है उसमें, शायद 10-12 नाम होंगे, तो वो आपको याद रखने हैं। पिछले 4-5 महीनों में जो नए राजदूत नियुक्त हुए हैं ये सभी इंपॉर्टेंट है और इनसे क्वेश्चन जो है इन 10-12 नाम से ही कम से कम 1-2 क्वेश्चन तो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जो आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 146 है, हाल ही में रे क्लेमेक्स का निधन हुआ है, ये किस देश के पूर्व फुटबॉलर थे? तो रे क्लेमेक्स का निधन हुआ है, ये इंग्लैंड के जो है पूर्व फुटबॉलर थे। इससे पहले हमने जो है कल की वीडियो में पढ़े थे, एक नाम हमने पढ़ा था पाओलो रोजी। ठीक है दोस्तों, पाओलो रोजी जो थे, पाओलो रोजी ये किसके थे? तो ये इटली के पूर्व फुटबॉलर थे। और अब रे क्लेमेक्स का निधन हुआ, ये इंग्लैंड के पूर्व फुटबॉलर है। इससे पहले भी हमने एक और नाम पढ़ा था, अर्जेंटीना के पूर्व जो है फुटबॉलर, उनका भी निधन हो गया था, माराडोना। तो आपको ये तीनों नाम याद रखने, ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है और इन तीनों के हाल ही में मृत्यु हुई है और ये तीनों ही फुटबॉलर थे। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर 147 है, मालाबार नौसैनिक अभ्यास का दूसरा संस्करण कहाँ संपन्न हुआ है? तो आप याद रखिएगा उत्तरी अरब सागर में। कहाँ संपन्न हुआ है? उत्तरी अरब सागर में संपन्न हुआ है मालाबार नौसैनिक अभ्यास का दूसरा संस्करण। अब हम बात करें मालाबार जो है नौसैनिक अभ्यास की, तो इसका पहला चरण जब हुआ था विशाखापट्टनम में हुआ था। पहला हुआ था विशाखापट्टनम में, दूसरा भी हुआ है उत्तरी अरब सागर में। अगर हम बात करें तो जो मालाबार नौसैनिक अभ्यास है इसमें चार देशों ने भाग लिया है। इसमें भारत है, अमेरिका है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है। तो इन चारों देशों के मध्य जो है नौसैनिक अभ्यास हुआ है जिसका नाम है मालाबार नौसैनिक नौसैनिक अभ्यास। इसका दूसरा चरण जो है वो है उत्तरी अरब सागर में हुआ है और पहला चरण हुआ था जो है आंध्र प्रदेश है इसके विशाखापट्टनम में। क्वेश्चन नंबर 148 है, किस राज्य में इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना शुरू हुई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखना है, इंदिरा गांधी जी की पुण्यतिथि पर, ठीक है दोस्तों, जो है इंदिरा गांधी जी के मातृत्व पोषण योजना शुरू की गई है राजस्थान राज्य में, और किसने की है? तो राजस्थान राज्य के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा की गई है। 149 है, किनके द्वारा हर गल हर घर नल योजना, ठीक है दोस्तों, हर घर तक पानी पहुंचाने के लिए हर घर नल योजना की शुरुआत हुई है। आपको ये भी याद रखना है किस राज्य में हुई है, तो ये उत्तर प्रदेश में हुई है। किनके द्वारा की गई है? तो ये नरेंद्र मोदी, भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इन्हीं के द्वारा की गई है हर घर नल योजना की शुरुआत जो हुई है उत्तर प्रदेश राज्य में। क्वेश्चन नंबर 150 है, किस राज्य सरकार ने महा आवास योजना की शुरुआत की है? तो महाराष्ट्र राज्य ने की है। अभी हमने एक और क्वेश्चन पढ़ा था कि एशिया की पहली सौर ऊर्जा से संचालित कपड़ा मिल की स्थापना कहाँ पर हुई है? तो वो भी हुई है महाराष्ट्र में, जिसका नाम है जय भवानी कपड़ा मिल। और अब किस राज्य सरकार ने महा आवास योजना, लोगों को जो है घर देने के लिए, आवास उपलब्ध कराने के लिए महा आवास योजना की शुरुआत की गई है महाराष्ट्र राज्य में। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। 151 है, हाल ही में आयुर्वेदिक ब्रांड हील ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ये जो है आयुर्वेदिक ब्रांड है, इसका नाम है हील। इसे जो है अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, किसे बनाया? तो संजू सैमसन को बनाया। भारतीय क्रिकेटर हैं, विकेट कीपर हैं संजू सैमसन, और यही जो है अब हील के नए ब्रांड एम्बेसडर बने जो कि एक आयुर्वेदिक ब्रांड है। आज का अंतिम प्रश्न है, वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किन्हें सम्मानित किया गया है? तो आप याद रखिएगा रमेश पोखरियाल निशंक को। अभी मैंने आपको बताया था कि रमेश पोखरियाल निशंक कौन है, तो वे भारत के वर्तमान में शिक्षा मंत्री हैं। भारत के वर्तमान में शिक्षा मंत्री है रमेश पोखरियाल निशंक, और इन्हीं को हाल ही में वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। क्यों किया गया? क्योंकि इनके द्वारा बहुत सारी पुस्तकें लिखी गई है। ये शिक्षा के क्षेत्र से संबंधित है, शिक्षा मंत्री है, तो इनके द्वारा बहुत सी पुस्तकें लिखी गई हैं, इसीलिए जो है इनको वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। साथ ही में एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दूं, भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने थे अबुल कलाम आज़ाद। अबुल कलाम आज़ाद जो थे ये भारत के, स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने थे, जो कि सबसे युवा अध्यक्ष थे कांग्रेस के। ये सभी मैंने आपको Important Facts बताए थे। जब 1923 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था तो इसकी अध्यक्षता की थी अबुल कलाम आज़ाद ने। उस समय जो ये इनकी उम्र बहुत ही कम थी, जिसके कारण ये सबसे युवा अध्यक्ष बने थे कांग्रेस के। और जब भारत स्वतंत्र हुआ तो अबुल कलाम आज़ाद ने जो है ये क्या कहते हैं, शिक्षा मंत्री बने थे। ठीक है दोस्तों, शिक्षा मंत्री पहले कौन थे? अबुल कलाम आज़ाद थे।
और इनके द्वारा एक पुस्तक भी लिखी गई थी जिसका नाम मैंने आपको बताया था, उसका नाम था इंडिया विंस फ्रीडम। ये पुस्तक इनके द्वारा लिखी गई है या अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा लिखी गई है। तो ये थे आज तक के हमारे 152 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हमने तीन पार्ट में जो है एक सौ बावन क्वेश्चन पढ़े। अब जो है हमारा लास्ट पार्ट आएगा कल, पार्ट फोर, और उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये सभी 200 प्लस क्वेश्चंस के पीडीएफ मिल जाएगी और प्रत्येक प्रश्न को आपको जो है दो बार पढ़ना है। आज जो है आपने एक बार क्वेश्चन देख ली है, अब आपको पीडीएफ मिलने के बाद अगर आप इन्हें दो बार और पढ़ लेते हैं, ठीक है दोस्तों, तो आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहेंगे आने वाले एग्जाम के लिए। साथ ही जो है आपको जो कल तक कुल तीन महीनों की पीडीएफ मिल जाएगी। सितंबर और अक्टूबर की पीडीएफ तो आप आज ही डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, और जो ये है नवंबर की पीडीएफ जो है यह आपको कल मिल जाएगी। तो आपको ये जो है चारों, ठीक है दोस्तों, ये चारों जो है आपको पढ़ने हैं। ये तीन महीनों का आपका टोटल जो है करंट अफेयर के क्वेश्चन हो जाएंगे। और दिसंबर की जो पीडीएफ आपको न्यू ईयर पे मिल जाएगी, एक तारीख को जो है आपको दिसंबर की पीडीएफ मिल जाएगी। तो आपके पास कुल मिला के इन चार महीनों के, पिछले चार महीनों के करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए एट्टी परसेंट जो करंट अफेयर क्वेश्चन वो इन्हीं में से पूछे जाएंगे पिछले चार महीनों से। तो आपको ये सभी क्वेश्चन पढ़ लेने हैं। तो आप ये चारों पीडीएफ न्यू ईयर पे आप ले लीजिएगा, ठीक है सर, डाउनलोड कर लीजिएगा और इन्हें ज़रूर पढ़िएगा। ठीक है, तो आज का वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही वैसे भी जो आज चैनल पर नए हैं, वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके। Thank you.